नमस्कार, मैं Dr Shailendra Kumar Singh, राजकीय महाविद्यालय भतरोज खान। आज हम आर्थिक विचारों के इतिहास के अंतर्गत प्रमुख अर्थशास्त्री professor A C Pigou, Arthur Cecil Pigou के आर्थिक विचारों का अध्ययन करेंगे। साथ ही साथ इनका अर्थशास्त्र में जो भी योगदान है उनके महत्व की भी चर्चा करेंगे। प्रोफेसर आर्थर सेसिल Pigou अर्थात प्रोफेसर A. C. Pigou, इनका जन्म 1877 ईस्वी में हुआ था तथा इनकी मृत्यु उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुई। प्रोफेसर Pigou कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र के प्रोफेसर तथा मार्शल के मृत्यु के पश्चात अर्थशास्त्र विभाग में मार्शल के उत्तराधिकारी थे। प्रोफेसर Pigou को मार्शल के विचारों का सच्चा समर्थक कहना वास्तव में गलत नहीं होगा। Pigou वास्तव में उदार प्रवृत्ति के और एक लचीले अर्थशास्त्री थे। इन्होंने अपने सिद्धांतों को वास्तव में जनकल्याण में ही समायोजित रखा, जिसके परिणाम स्वरूप हमें कल्याणवादी अर्थशास्त्र के रूप में देखने को मिलता है। इसके अलावा वे संस्थापक संप्रदाय के अंतिम प्रतिनिधि थे तथा कीन्स के साथ वाद विवाद में वे संस्थापक विचारधारा की प्रतिरक्षा भी किया करते थे। अपने जीवन काल में वे अर्थशास्त्र के सच्चे विद्यार्थी होने के नाते अर्थशास्त्र को जन कल्याण का साधन बनाने में सदैव व्यस्त रहते थे। प्रोफेसर Pigou का वास्तव में नाम कल्याणवादी अर्थशास्त्र से जोड़ा जाता है। प्रोफेसर Pigou ने उपभोक्ता के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिसमें इन्होंने मानव कल्याण को अधिकतम होने के लिए कई सिद्धांत प्रस्तुत किए। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक द इकोनॉमिक्स ऑफ वेलफेयर, जिसका कल्याणवादी अर्थशास्त्र में उच्च कोटि के ग्रंथों में स्थान प्राप्त है, सर्वप्रथम 1920 ईस्वी में प्रकाशित हुई। मार्शल की पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स के समान Pigou की ये पुस्तक काफी लोकप्रिय रही तथा 1932 ईस्वी तक इसके चार संस्करण प्रकाशित हो चुके थे।
वास्तव में कल्याणवादी इनकी पुस्तक से लेखक को आय के साथ साथ भारी मात्रा में यश भी प्राप्त हुआ। प्रोफेसर Pigou ने अपनी पुस्तक में राष्ट्रीय लाभांश, भौतिक कल्याण, राष्ट्रीय लाभांश के पुनः वितरण, उद्योगों के नियमन तथा नियंत्रण इत्यादि समस्याओं की व्याख्या की है। कैम्ब्रिज अर्थशास्त्रियों में जब कैम्ब्रिज समीकरण की बात होती है तो प्रोफेसर Pigou ने अपना समीकरण प्रस्तुत किया था, जिसमें P बराबर के आर अपॉन एम। यहाँ पर P price को रिप्रेजेंट, यहाँ पर P वास्तव में मुद्रा के मूल्य को रिप्रेजेंट करता था, M मुद्रा की पूर्ति को रिप्रेजेंट करती थी और K द्रव्य का वो भाग जो नगद के रूप में रखा जाता था। इस सिद्धांत के अलावा प्रोफेसर Pigou ने व्यापार चक्र के मनोवृत्ति सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया। प्रोफेसर Pigou केवल एक सैद्धांतिक अर्थशास्त्री ही नहीं थे, वरन उनकी व्यवहारिक आर्थिक समस्याओं के अध्ययन में काफी रुचि रही। ये इस प्रकार सत्य से भलीभांति स्पष्ट हो जाता है कि उन्होंने the food subsidies, inflation, the gold and dollar reserve आदि व्यवहारिक महत्व के विषयों पर अपनी पत्रिकाओं में, लेखों में अपने विचार और सुझावों को व्यक्त किया। वे अनेक आयोगों तथा समितियों के सदस्य भी रहे। 1918-19 में वे <clears throat> Royal Commission on Income Tax and Chamberlain Committee के सदस्य रहे। वास्तव में प्रोफेसर Pigou के कई लेख और पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते रहे। उनमें प्रमुख वेल्थ एंड वेलफेयर 1912 में प्रकाशित हुआ, the economics of welfare 1920 में प्रकाशित हुई, मेमोरियल ऑफ the Alfred Marshall 1925 में प्रकाशित हुई, थियरी ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट 1933 में प्रकाशित हुई, Alfred Marshall and current thought उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुई। प्रोफेसर A. C. Pigou का देहांत 7 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को बयासी वर्ष की दीर्घायु में हो गया। वे सभी दृष्टिकोणों से वर्तमान शताब्दी के एक महान अर्थशास्त्री थे तथा कैम्ब्रिज समुदाय के एक प्रभावशाली सदस्य के रूप में सदैव जाने जाते हैं। वास्तव में यह कहना अनुचित नहीं होगा कि यदि मार्शल कैम्ब्रिज संप्रदाय के प्रवर्तक थे तो Pigou कैम्ब्रिज संप्रदाय के केंद्रीय स्तंभ रहे हैं। धन्यवाद।